नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। ये जगह जो आप देख रहे हैं देवी नगर हेसाक हटिया वार्ड बावन के अंतर्गत आती है, जो कि हटिया क्षेत्र के बीजेपी के विधायक श्री नवीन जायसवाल जी के अंतर्गत आती है और वार्ड संख्या बावन के पूर्व वार्ड पार्षद श्री निरंजन कुमार जी हैं। इस रास्ते में बहुत सालों से सड़क नहीं थी, तो सड़क की समस्या को लेकर यहाँ के लोगों ने यहाँ के पार्षद और विधायक दोनों से बात की, जिसमें नवीन जायसवाल जी का यह कहना था कि इस जगह पर ड्रेनेज भी बनवाने की जरूरत है, तभी सड़क पर पानी जमा नहीं होगा और सरकार द्वारा बनाया गया सड़क सही होगा। लेकिन पार्षद और विधायक की आपसी मनमुटाव में वार्ड पार्षद निरंजन कुमार ने बिना ड्रेनेज बनवाए ही जल्दी जल्दी में दो हज़ार बाईस में सड़क बनवा दी, जिसके कारण बारिश के पानी को निकलने के लिए जगह नहीं मिल पा रही है और पूरे सड़क पर पानी भर रहा है, जिस कारण लोगों को आने जाने में परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। साथ ही इसी गली में एक रेवती एनक्लेव नामक अपार्टमेंट है, जिसका पिछला हिस्सा इस गली में पड़ता है। इस अपार्टमेंट को बने हुए पाँच साल से ऊपर हो गए हैं, लेकिन अब तक इस बिल्डिंग के बिल्डर ने ना ही अपने बिल्डिंग में ढंग का सोकपिट बनवाया है और ना ही सेप्टिक टैंक, जिसकी वजह से अपार्टमेंट का गंदा पानी इस गली के सड़क पर आ जाता है और जो कि बारिश के पानी से मिलकर पूरी तरह सड़क में भर जाता है और गली पूरी तरह महकती है। अपार्टमेंट की वजह से तो लोग इतना परेशान हैं कि बारिश के अलावा के दिनों में भी सड़क पर लगातार पानी बहता रहता है। लेकिन अपार्टमेंट के बिल्डर को कई बार कंप्लेन करने के बाद भी वह अपनी बीमारी का बहाना बनाकर और खुद को रांची से बाहर बताकर बात को टालते रहता है। साथ ही रेवती एनक्लेव के कई लोग और वहां के सचिव इस बारे में बात करने के लिए सामने नहीं आते हैं और गली की महिलाओं को उल्टा सीधा कहकर संबोधित करते हैं। साथ ही रेवती अपार्टमेंट का पूरी तरह चेकिंग करवाया जाए कि बिल्डिंग में बिल्डर ने सही से ड्रेनेज की सुविधा दी है या नहीं, और अगर इस बिल्डिंग में ड्रेनेज की समस्या सही नहीं है तो उसके बाद बिल्डर पर सख्त कानूनी कार्रवाई की जाए। इस बात की समस्या को लेकर कई बार नगर निगम में भी बात की गई, लेकिन यहां तक कि इस क्षेत्र में विधायक और पार्षद ने भी नगर निगम में इस गली की समस्या को रखा, लेकिन नगर निगम ने भी समस्या को अनसुना कर दिया।
और इस पर कोई विचार आगे नहीं बढ़े। यहाँ तक कि कई बार नगर निगम के अधिकारी भी आए मुआयना करने के लिए, लेकिन उसके बाद पता नहीं क्यों अचानक से मौन हो गए। आखिर में ना ही विधायक और न ही वार्ड पार्षद और ना ही नगर निगम ने मोहल्ले की समस्या को गंभीर रूप से लिया और न ही इसका समाधान किया, जिसकी वजह से यहाँ के लोगों में काफ़ी आक्रोश भरा हुआ है, क्योंकि लोगों को लगातार भारी समस्या का सामना करना पड़ रहा है, जिस वजह से सबको रोज हानि हो रही है। विधायक श्री नवीन जायसवाल जी के क्षेत्र में आने वाली इस गली में लगातार बारिश होने की वजह से पानी भर जा रहा है। कई बार इस चीज को लेकर भी इन दिनों में कंप्लेंट की गई है, लेकिन आपसी मनमुटाव के कारण ना ही गली की ड्रेनेज को लेकर विधायक जी इस पर ध्यान दे रहे हैं और ना ही पार्षद जी। इसकी वजह से लोगों को लगातार समस्या हो रही है। कई लोगों को आने जाने में चोट भी लगी। इस गली में काफ़ी बुजुर्ग भी रहते हैं, जिनका आना जाना बहुत मुश्किल हो गया है और लगातार यहाँ के छोटे छोटे बच्चे गंदा पानी जमा होने के कारण बीमार पड़ रहे हैं। अब आगे देखना यह है कि इस गली में ड्रेनेज की समस्या को इस क्षेत्र के विधायक सही करते हैं या फिर इस क्षेत्र के वार्ड पार्षद। इससे ये समझ में आ जाएगा कि इस क्षेत्र में किसका दबदबा ज़्यादा है, विधायक जी का या पार्षद जी का, या फिर दोनों ही झामुमो और कांग्रेस की सरकार को देखते हुए कुछ करना ही नहीं चाहते हैं, ताकि उनकी गलती का खामियाजा अलायंस की सरकार को भुगतना पड़े, क्योंकि काफी सालों से हटिया क्षेत्र में बीजेपी का ही बोलबाल छाया हुआ है, लेकिन फिर भी लोगों को समस्या का सामना करना पड़ रहा है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।